बिस्मिल्य रह्मानि रहीम, असलाम लेकूम, आज मैं आप सब के लिए आलू मेती पालक की रेस्पी लेके आए हूँ सरदियों में आलू मेती की सबजी तो हर घर में बनती है हमारे घर में जो डिफरेंट स्टाइल के आलू मेती पालक की सबजी बनती है आज मैं इसी की रेस्पी आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ तो आईए चलते हैं अलू मिती पालक को बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन उस से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया इसके बाद इसी ओयल में वन टी स्पून साबुत सीरा एट करेंगे साथ ही आदा किलो मिती शामिल करेंगे इसी के साथ आदा किलो आलू इसमें एट करेंगे तकरीबन एक बंच के करीब मैं इसमें पालक एट करूंगी हल्दी पौडर जाएगा इसमें हाफ टी स्पून कुटी लाल मिर्च वन टेबल स्पून नमक हस बेजाएगा अब इसको अच्छे से भून लेना है तक्रीबन दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इसके बाद इसको कवर करके रख देंगे मीडियम फ्लेम पर बस इसको इतनी देर तक कवर करके रखना है कि आलू गल जाएं तक्रीबन 10-15 मिनट में आलू गल जाएंगे जितनी देर में आलू गलेंगे इतनी देर में लाल साबित मिर्च जो फ्राय करके निकाल लेती इसको किसी भी हैमर या हावन दस्ते इस तरह से क्रुष्च कर लेना है वैसे तो कुटी लाल मेच हमने इसमें आट की है लेकिन साबित लाल मेच इससरह से फ्राय करके डालने से एक तो इसका फ्लिवर बहुत मज़े काएगा दूसरा फ्राया और क्रश्ट करके एड़ करने से इसके खुच्बू बहुत अच्छी आएगी जब आलू गल जाएं तो इसमें तीन से चार मीडियम साइस के टेमाटर एड़ करेंगे साबित लाल मेर्ट जो क्रश्ट की थी वो एड़ कर देंगे इसमे इमली का पल्प एड़ करेंगे इसमें टू टेबल स्पून के बराबर साथ ही इसमें एक कप पानी एड़ करेंगे उसको अची तरह से भून लेंगे तकरीबन एक से दो मिनिट तक इसके बाद इसमें एक कब पानी और एट करेंगे और इसको कवर करके रख देंगे मीडियम फ्लेम पर 5 मिनट के लिए ताकि टिमाटर जो हैं वो गल जाएं जब टिमाटर गल जाएंगे तो इसमें 2-3 बड़ी कटी हुई हर्मिट्चे शामिल करेंगे और इसको दम पर रख देंगे 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पर ये देखें कितनी मज़ेदार सी आलू मेथी पालक की सबजी रड़ी हुई है आपको मेरी आज की कोई कैन एजी आलू मेथी पालक की रेस्पी कैसी लगी अपनी फीड़बैक नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा रेस्पी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ला अल्ला हाफेज